Welcome back dear students. Today our class is about osteichthyes, that is the bony fishes. इससे पहले हमने आपको cartilaginous fishes करा दी हैं, तो आज हम करेंगे bony fishes के बारे में with their general characters and examples. तो firstly we discuss the body form. So इनकी जो बॉडी है स्पिंडल शेप होती है और इससे ये पानी में आराम से मूव करते हैं, यानी इस तरह से इनकी बॉडी होगी और दोनों एंड से शार्प होगी और बीच से थोड़ी हाँ ब्रॉड होगी, साइड में जाते टेपर हो जाएगी। इसको कहते हैं स्पिंडल। बॉडी के तीन ही रीजन है, head, trunk and tail. Neck इसमें नहीं है। अपेंडेजेस इसके फिन्स हैं और उसमें कार्टिलेज होंगी और बोनी फिन रेज होगी। कार्टिलेज के फिन होते हैं और बोन लाइक इसमें फिन रेज बनी होती हैं। पेक्टोरल एंड पेल्विक जो फिन है वो बैलेंसर का काम करता है, बैलेंस प्रोवाइड करवाता है। एंड ब्रेक्स ड्यूरिंग स्विमिंग, इसमें ये टूट जाता है स्विमिंग करते टाइम, और ये ब्रेक भी लगाने में हेल्प करता है। जैसे पेक्टोरल एंड पेल्विक हमारे हाथ और पाँव से ये कंपैरेटिव हैं, जैसे अपने हाथों से हम बैलेंस करते हैं, आर्म से और लेग से चलते हैं। सो पेल्विक इसकी लेग समझ सकते हो, हाँ, अपने साथ इसको कोऑर्डिनेट करके, और इसका जो पेक्टोरल है अपनी आर्म्स के साथ इसको कर सकते हो आप कोरिलेट। सो पेल्विक जो है लोअर साइड में, फिन जो है लैक क्लैस्पर, नीचे बड़ा फिन है इसमें क्लैस्पर नहीं होंगे। सो क्लैस्पर आपको मैंने बताया था कार्टिलेज फिशेज मेल में होते हैं, इसमें नहीं होंगे। कॉडल फिन इसका सिमेट्रिकली डिवाइडेड है, हेट्रोसीरस कहते हैं। जो टेल फिन है वो हेल्प करता है, प्रोपेल करता है बॉडी को आगे खींचने के लिए, इससे बॉडी मूव करती है। वो टेल फिन से ये अपनी इंटरेक्शन भी जज करता है। Lateral line सिस्टम इसमें है और पेयर फिन है, प्रोवाइड फाइन कंट्रोल, जैसे इसमें पेयर फिन है सारे। स्किन की बात करें, इसमें एपिडर्मल यूनिसेलुलर ग्लैंड्स होती हैं and dermal cycloid, ctenoid and ganoid, ये टाइप्स हैं इसके scales की। और ये पानी को रजिस्ट करते हैं, इम्परमिएबल टू वाटर, यानी हार्ड होते हैं, इससे पानी को ये रोके रखते हैं, बॉडी के अंदर पानी नहीं जाता। एंडोस्केल्टन इसका बोनी का होता है, बोन का बना होता है, इस वजह से इसका नाम bony fishes है। डाइजेस्टिव सिस्टम इसका कंप्लीट है, आगे माउथ होगा, एलिमेंट्री कनाल होगी और एनस में एंड करती है वो। क्लोइका इसमें नहीं होता और लॉन्ग इंटेस्टाइन है, स्क्रॉल वाल नहीं होता। स्क्रॉल वाल मैंने आपको बताया था कार्टिलेज फिश में, इसमें नहीं होगा। रेस्पिरेटरी सिस्टम में फोर पेयर हैं फिलामेंटस gills के और लार्ज सरफेस एरिया प्रोवाइड कराते हैं गैस एक्सचेंज को कार्टिलेज फिश के कंपैरेटिव। और इसमें Operculum मिलेगा गिल को कवर करने वाला। और एसेसरी रेस्पिरेटरी स्ट्रक्चर भी होते हैं, वो आगे किसी और वीडियो में बताऊंगा। अलग अलग तरह के स्ट्रक्चर इसमें मॉडिफाइड है।
स्विम ब्लैडर जो है इसका गैस फील्ड एक ब्लैडर होता है जिससे ये बॉयंसी होती है, पानी के ऊपर रहती हैं क्योंकि ये फिश ही होती हैं, bony fishes पानी के ऊपर रहती हैं, सरफेस फीडर होती हैं और पानी के करंट्स के साथ मूव करती हैं, फ्लोट करती हैं और ऊपर ऊपर जो फूड है उसको खाती हैं, तो इसलिए इनको बायोन्सी की ज़्यादा ज़रूरत है। सर्कुलेटरी सिस्टम में हार्ट के दो चैम्बर हैं, auricle, ventricle, sinus venosus, conus arteriosus present है। रीनल पोर्टल सिस्टम है, आरबीसी हैं, इसमें न्यूक्लियस है। ये ट्रैक्टर जो है कार्टिलेज के साथ मैच करता है। टेन पेयर ऑफ क्रेनियल नर्व्स हैं, ऑलरेडी कार्टिलेज में भी टेन पेयर ही हैं। और सेंस ऑर्गन ऑल्फैक्टरी सैक इसके डोर्सल में कम्युनिकेट करता है माउथ की कैविटी के साथ, और लंग फिश में ओनली कम्युनिकेट करता है। ईयर जो है इसमें मेम्ब्रेनस लेबिरिंथ है, तीन सेमी सर्कुलर डक्ट्स हैं, ऑलरेडी बता चुका हूँ। एक्सक्रीटरी सिस्टम फिस्टोनेफ्रिक किडनी है और अमोनिया एक्सक्रीट करते हैं। रिप्रोडक्टिव में सेक्स जो एक्सटर्नली इनडिस्टिंग्विश है, बाहर से आप जज नहीं कर सकते ये मेल है ये फीमेल है, कार्टिलेज में आप कर सकते हो। और External fertilization है, oviparous ज़्यादा अंडे देते हैं, कुछ विविपेरस भी हैं। लार्वा इसमें मिलता है, tadpole like larva. Parental care काफ़ी ज़्यादा देखी जाती है, इस जो bony fishes हैं अपने अंडों की और बच्चों की काफ़ी केयर करती हैं। टेम्परेचर बॉडी का कांस्टेंट नहीं रख सकते, ये पोकिलोथर्मिक है यानी कोल्ड ब्लडेड, जैसे मैंने कार्टिलेज में बताया था। नेचुरल हिस्ट्री में ये fresh, brackish, salt, warm, cold water हर तरह के पानी में मिलती हैं। और प्रोटेक्टिव इसमें spines हैं, डोर्सल फिन, ल्यूमिनेसेंट रात को चमकती भी हैं प्रेडेटर को अट्रैक्ट करने के लिए या मीटिंग के लिए भी। और कई फिशेस जो हैं अपना कलर भी चेंज कर सकती हैं। Some leave water and crawl on land. कई फिशेस जैसे रैट फिश है, पानी से बाहर आके ज़मीन के ऊपर भी रेंग सकती है। इनका ओरिजिन जो हुआ है स्टूडेंट्स वो डेवोनियन पीरियड में हुआ। प्लेकोडर्म इसके प्रोजिनेटर हैं। फ्रेश वाटर में इसका ओरिजिन हुआ था और कार्टिलेज का हुआ था सी में। इसकी तीस हज़ार स्पीसीज़ हैं। और डिवोनियन पीरियड जो है इसको एज ऑफ फिशेस कहा जाता है, तीन सौ साठ से चार सौ मिलियन ईयर अगो। एडवांसमेंट क्या है कार्टिलेज से? इसकी जो टेल है सिमेट्रिकल डिवाइडेड है, हाइड्रोस्टैटिक ऑर्गन है, एयर ब्लैडर, इससे ये बाउंस रहती हैं, फिलामेंटस गिल है, काफ़ी सरफेस एरिया इसका, और ब्रेन काफ़ी डेवलप है। एग्जाम्पल है इसकी Labeo, कैटला, लोपियस। अभी डायग्राम दिखाऊंगा, उससे पहले ये देख लीजिए कुछ examples हैं। Bony fishes खारे पानी में भी मिलती हैं, साफ पानी में भी। इस साइड में है फ्रेश वाटर वाली, दूसरी साइड में है ये खारे पानी वाली, तो वहाँ आप देख सकते हो।
सो ये है फ्रेश वाटर वाली Labeo, जिसको रोहू कहते हैं, कैलाबूसा, कैटला, मिरागल, मल्ली, कार्प, संघारा, स्नेक हेड, शीतल, ये साफ पानी की है। Bombay duck, eel, pomfret, salmon, hilsa, flying fish, flat fish, ये खारे पानी की है। और आगे देखिए डायग्रामेटिकली इससे आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। और ये रिप्रेजेंटेटिव है रोहू, ये बीएससी में या एमएससी में डाइसेक्शन भी करवाते हैं इसकी, इसके स्ट्रक्चर जज करने के लिए इसको रोहू कहते हैं। और देखिए इनका माउथ आगे है, इंटीरियर माउथ है, तो जो कार्टिलेज फिश है उसका नीचे था वेंट्रल, तो ये साथ साथ पानी के तैरती हैं, आगे जो पानी के करंट से जो फूड है उसको खाती जाती हैं। आइस इसकी काफ़ी बड़ी है, डॉर्सल फिन काफ़ी बड़ा है, टेल फिन कॉडल फिन देखिए पूरा डिवाइडेड है, होमोसीरस आधा आधा इक्वली डिवाइडेड है। Lateral line सिस्टम है इसमें, पेक्टोरल एंड पेल्विक फिन है और सारे फिन इसके पेयर में हैं। और इसके यहाँ देखिए इसको gills, gills इस फ्लैप के अंदर कवर्ड है। अगर इसको यहाँ से हटाएंगे तो gills इसको नज़र आ जाएंगे, इसको कहते हैं operculum. और कुछ हद तक मैं बता चुका हूँ, इसकी 90 सेंटीमीटर बॉडी होती है और ये काफ़ी तरह यूज़ की जाती है, फूड आइटम है ये फ़िश कॉमनली खाई जाती है और हर्बीवोरस है। और छोटी उम्र में लार्वर जब इतनी बड़ी नहीं होती तो कार्निवोरस होती है, बाद में हर्बीवोरस हो जाती है और ये अंडे देती है। और ये Hippocampus देख सकते हो, जिसको सी हॉर्स कहते हैं। इसमें मेल प्रेग्नेंट माना जाता है कि इसमें मेल में ब्रूड पोच होता है, फीमेल इसके अंदर एग ले कर देती है, तो इससे बाहर छोटी छोटी फिशेज इसके निकलती हैं। तो 20 सेंटीमीटर लंबा होता है, टेल इसकी प्रीहंसाइल है, यानी इसका स्ट्रक्चर फिश से मिलता नहीं है, एक घोड़े की तरह लग रहा है, बट एक्चुअल में ये फ़िश है। फ्लाइंग फिश एक्सोसीटस नीचे देख सकते हो, ये पानी के ऊपर वो तैरती है, बाहर आके काफ़ी लंबी छलांग लगा देती है, क्योंकि इसमें पेक्टोरल एंड डोर्सल फिन काफ़ी बड़ा होता है। बॉडी इसकी काफ़ी स्ट्रीम लाइन है। और इधर दूसरी साइड आप देख सकते हो जी मुगर, जिसको कैट फिश कहते हैं, कैट की तरह इसकी मूछें हैं लंबे लंबे, इसको बारबल कहते हैं। 8 से 10 तक बारबल हो सकते हैं। और इसमें डोर्सल फिन पूरा बॉडी को कवर कर रहा है और टेल इसकी अनडिवाइडेड है, इसकी टेल डिवाइडेड है, इसकी अनडिवाइडेड है। टेल से भी आप आइडेंटिफाई कर सकते हो। और एक्सोसीटस खाई जाती है, काफ़ी अच्छी फूड फिश है ये। और कैट फिश जो है ये पेनफुल वूंड कर देती है, इसके काफ़ी बड़े दांत होते हैं और इसमें एसेसरी रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स होते हैं, इसको अर्बोसेंट एंड डेंड्रीफॉर्म ऑर्गन कहते हैं। और ये पानी में भी सांस ले सकती है, इस वजह से पानी के बाहर भी चल भी सकती है पानी के बाहर।
आगे देखिए कैटला, कैटला काफ़ी खाई जाती है ये मच्छी। लोकल नेम इसका थीलिया कटला है। Lateral line सिस्टम इसका कंप्लीट है। टेल इसकी वाइड डिवाइडेड है। आई काफ़ी बड़ी है इसकी। माउथ और लिप्स काफ़ी बड़े हैं। माउथ इंटीरियर है। इसका काफ़ी अच्छा फ्लेवर होता है, काफ़ी टेस्टी फिश है ये। और उसके बाद आता है प्रोटोपटेरस, अफ्रीकन लंग फिश। इसकी ईल लाइक बॉडी है, कार्निवोरस है ये। कैल्बनिज्म भी शो करती है, बाकी फिश इसको खा लेती है और ज़मीन के नीचे चल जाती है, एस्टिवेशन करती है। और दूसरा oviparous है ये, अस्सी सेंटीमीटर लॉन्ग होती है। और इसका डोर्सल फिन देख सकते हो थोड़ा छोटा है, पूरी एंड तक जाता है। और पेल्विक फिन थोड़ा इलोंगेटेड है, पेक्टोरल फिन भी। और अदर टाइप भी हैं इसके, जैसे निक्ट्रोडीरस लेपिडोसाइरन, एक है यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया की, एक है साउथ अमेरिका की। उसके बाद आता है जी लेटिमेरिया किमुनी कॉलीकेंथ। ये उन्नीस सौ अठत्तीस में देखी गई थी कोस्ट साउथ अफ्रीका में, और काफ़ी बॉडी को रोटेट करती हुई मूव करती है ये। और ऑल इट्स फिन जो हैं एक्सेप्ट इंटीरियर डोर्सल फिन lobed है। इसके डोर्सल फिन की लोब्स होती हैं, ये इसका एक फीचर है। यहाँ देख सकते हैं डोर्सल फिन की दो लोब्स बनी हैं। और लिविंग फॉसिल है ये, ये इंसेक्ट के करेक्टर शो करता है। अभी ज़िंदा है ये, क्रोसोपटर्जियन ग्रुप को बिलोंग करता है। एंड इससे एम्फीबियन बने हैं, ये कैस्टर मानी जाती है एम्फीबियन की, यानी फ्रॉग वगैरह टोड वगैरह इससे बने हैं। आगे डिफरेंस के पॉइंट देख लीजिए, आपकी बेटर अंडरस्टैंडिंग होगी इससे। कार्टिलेज एंड bony fish में अभी बोलने की ज़रूरत नहीं है, मेन मेन पॉइंट जहाँ जज कर सकते हो। Mouth, nares, gill slits, pelvic fin, dorsal, caudal, posterior aperture scale, ठीक है, cloaca, excretory matter, swimming bladder, intestine, sex, habit. So देख सकते हो जो करेक्टर नहीं है वो एबसेंट होगा। Gills पाँच से सात हैं इसके, इसके चार हैं। ये यूरिया, ये अमोनिया एक्सक्रीट करती है। कार्टिलेज समुद्र में होगी, ये समुद्र और फ्रेश वाटर दोनों में होती है। Operculum bony fish में है, कार्टिलेज में नहीं है। जो कॉडल फिन है अनडिवाइडेड है, इक्वली अनडिवाइडेड है, वो है होमोसीरस, दूसरा है हेटेरोसीरस। स्केल्स प्लेकॉइड है, इसमें काफ़ी तरह के स्केल हैं bony fish में, cycloid, ctenoid, ganoid. और ये काफ़ी अच्छे पॉइंट्स हैं, इससे आप जज कर सकते हो। बाकी हायर बुक से इसके एनाटॉमिकली मैंने Labeo का देखा है और आपकी बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए कुछ पिक्स ली हैं, यहाँ से आपको जस्टिफिकेशन मिल जाएगी। तो यहाँ आप देख सकते हो इसके स्केल्स काफ़ी बड़े हैं, ये cycloid स्केल्स हैं, और नीचे इसके मसल्स काफ़ी बड़े हैं, मायोमीर कहते हैं, और डर्मिर, डर्मिस के नीचे मसल लेयर आती है। और इसमें कुछ कट है, एपिडर्मिस कट स्केल्स के थोड़े कट एजिस होते हैं बॉडी के।
और lateral line सिस्टम कनाल की यहाँ ओपनिंग भी होती है। और आगे देखिए ये अनाटमी है Labeo की, इसमें आपको अलग अलग तरह के फीचर्स मिल जाएंगे। टेल वाइड डिवाइडेड है, डोर्सल फिन काफ़ी बड़ा है, माउथ इंटीरियर आंख काफ़ी बड़ी है, लिप्स हैं ऊपर के नीचे के, और operculum हटाया गया है। ये gills देख सकते हैं, चार गिल स्लिट्स हैं। और ये देखिए इसका लीवर काफ़ी बड़ा है, रिब्स देखिए इसकी, एयर ब्लैडर, ये एयर ब्लैडर है, इसके अंदर गैस फील्ड होती है, इस वजह से ये तैर सकती है। बाकी इसके वन बाय वन कैरेक्टर बताऊंगा। ये इसका डाइजेस्टिव सिस्टम देखिए पहले, सबसे पहले इसके डाइजेस्टिव सिस्टम में स्क्रोल वाल्व नहीं होगा और बक्कल कैविटी है, एंटीरियर फेरिंग्स, पोस्टीरियर फेरिंग्स, और फेरिंग्स में भी इसके टीथ है, फेरिंजियल टीथ। उसके बाद इसोफेगस आती है, इसोफेगस के साथ इसकी जो एयर ब्लैडर कम्युनिकेट करता है, इस तरह से जुड़ा होता है एक वाल्व से, इसको कहते हैं न्यूमेटिक डक्ट। और पेनक्रियाज है, कार्डियक है, पाइलोरिक इंटेस्टाइन, बल्ब बना हुआ है इंटेस्टाइन का, रेक्टम है, और इंटेस्टाइन इसकी काफ़ी बड़ी है, देख सकते हैं आप, स्क्रॉल वाल्व नहीं है इसमें। उसके बाद देखिए यहाँ ब्लैडर जो है, एयर ब्लैडर, ये देखिए ये न्यूमेटिक डक्ट है ना इसकी, ये डक्ट ऊपर कम्युनिकेट करेगी इसके साथ, यहाँ ये डक्ट खुलती है जैसे मैंने आपको बताया है। सो इससे ये तैर भी सकता है और अपना बॉडी का प्रेशर भी कंट्रोल कर सकता है। और यहाँ देखिए इसका लीवर है, ये पूरा लीवर है फिश का ऊपर। इसकी लोब्स देखिए, राइट लेफ्ट लोब, यहाँ गॉल ब्लैडर है इसका। अगर फिश का गॉल ब्लैडर फट जाए काटते वक्त तो सारा जहर फैल जाता है और इसका जो मीट होता है वो कड़वा बनता है, तो इसलिए बड़े ध्यान से इसको काटना पड़ता है। और इसमें रीटा मिराबिलिया ये टर्म आती है, रीटा मिराबिलिया या रीटिया मिराबिलिया कहाँ मिलता है? स्विम ब्लैडर में। चैम्बर बने हुए हैं, पोस्टीरियर चैम्बर, इंटीरियर, और यहाँ स्पिंचर है। उसके बाद यहाँ देखिए इसके gills और operculum, यहाँ हटाया हुआ operculum, यहाँ फ्लैप होता है, हटा दिया गया। अंदर आपको चार गिल स्लिट्स बनी होगी, काफ़ी बड़े रेड कलर के इसके gills होते हैं। ये है इसका magnified gill, lamelliform leaf like gill है इसका, ये देख सकते हो। यहाँ आर्क्स बनी है, आर्टरीज वेन्स कम्युनिकेट करते हैं यहाँ पे, या gills के फिलामेंट है दो, और बीच में इसके एक सेप्टम होता है। ये गिल फिलामेंट एक पार्ट दिखाया हुआ है, देख सकते हो। उसके बाद इसका रेस्पिरेशन का दिखाया हुआ है, कैसे रेस्पिरेशन करती है।
फर्स्टली यहाँ देखिए इसोफेगस अंदर आ रहा है, पानी अंदर आ रहा है यानी सांस ले रही है, इंस्पिरेशन है। उसके बाद यहाँ से पानी बाहर जा रहा है, मुंह बंद हो जाएगा। जब मुंह बंद हो जाएगा तो पानी यहाँ से बाहर चला जाएगा। जब पानी बाहर जाता है, जब इंस्पिरेशन होगी तो यहाँ पानी रोक के रखेगा। ये ब्रांकियोस्टीजल मेम्ब्रेन है, यहाँ रोक के रखेगा, यहाँ गैस एक्सचेंज पूरा होगा। फिर जब यहाँ मुँह बंद हो जाएगा पानी बाहर निकल जाएगा, ठीक है। सो इंस्पिरेशन एंड एक्सपिरेशन, ये इसका देख सकते हैं हार्ट, सारे स्ट्रक्चर है। इसका हार्ट भी वीनस है क्योंकि इम्प्योर ब्लड लेके आती है बॉडी का और gills को ब्लड देती है, गिल्स से पूरी बॉडी को ब्लड जाता है। उसके बाद यहाँ ब्रेन देखिए, ब्रेन हाईली डेवलप है इसमें और स्पाइनल कॉर्ड नीचे नज़र आ रही है। स्क्यूसस, वेसिकुलोसस, हाइपोफाइसिस, इनफंडिबुलम, हाइपोफाइसिस पिट्यूटरी को कहते हैं। Optic rosing over olfactory bulb, इनकी स्वेलिंग पावर जो है कार्टिलेज से कम होती है। ऑल्फैक्टरी बल्ब इसका इतना बड़ा नहीं है। आंखें काफ़ी डेवलप हैं, ऑप्टिक लोब काफ़ी बड़ी है इसकी, देख सकते हो। cerebellum है, बल्ब्यूला cerebellum. आगे इसका यूरिनोजेनिटल सिस्टम देख सकते हो मेल एंड फीमेल का। और फिस्तोनेफ्रिक किडनी का मीनिंग क्या है, ऊपर की जो किडनी है वो एक्सक्रीशन का काम कर रही है और साथ में काम इसका जो, अ, टेस्टिस का भी है, इस फिस्तोनेफ्रिक कहते हैं। यानी दोनों सिस्टम इकट्ठे जुड़े हैं। यहाँ टेस्टिस अलग है, ठीक है, तो ऊपर हेड किडनी, नीचे मेल किडनी। हेड किडनी इतना काम नहीं होता इसका, बाकी यूरिनरी डक्ट निकलती है, यहाँ जेनिटल डक्ट अलग से निकल रही है, ठीक है। यहाँ फीमेल का देख सकते हैं आप, ओवरी है साथ में ओविडक्ट्स है, यूरिनरी ब्लैडर दोनों में होगा। ये इसकी आंखें देखिए, आइस काफ़ी बड़ी है और आइस में सभी लेयर मिलेंगे आपको। एरिया सेंट्रलिस मिलता है, यहाँ पे लाइट फोकस होती है। बाकी इसमें लेंस देखिए, सस्पेंसरी लिगामेंट देखिए, प्यूपिल आइरिस देखिए, स्क्लेरोटिक मेम्ब्रेन, ब्लाइंड स्पॉट। उसके बाद इसका इंटरनल ईयर है, तीन डक्ट्स हैं देखिए, और सक्यूलस एंड मैक्यूला बना हुआ है। और इसमें एक पार्ट होता है लगीना, एक लोब निकलती है यहाँ पे सक्यूलस पार्ट की। सो स्टूडेंट्स, ये था with respect to the bony fishes. और डायग्रामेटिकली आपको बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए मैंने हेल्प करवाई है और उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और आराम से अभी आप डिफ्रेंशिएट कर पाओगे कार्टिलेज एंड bony fish में। और अगर आपको अभी भी इसके रिगार्डिंग इस टॉपिक में कोई कन्फ्यूज़न है तो आप व्हाट्सएप कर सकते हो, वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हो। सो ज़्यादा से ज़्यादा ये वीडियो देखिए ताकि आपको हेल्प हो और, और ज़्यादा स्टूडेंट्स को साथ में जोड़िए ताकि और अच्छे टॉपिक्स आपको प्रोवाइड हो सकें। और इसके बाद हमारा नेक्स्ट जो है एम्फीबियन के ऊपर हम बात करेंगे। और ये आप यहाँ नोट कर लेना, ये पॉइंट्स काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं बोनी एंड कार्टिलेज फिश के। ये इसके रिप्रेजेंटेटिव के डायग्राम देख लीजिए।
बोन जो bony fish fresh and marine water में वो भी नोट कर लीजिए। और ये मेरा हैंड रिटन मटेरियल है। Thank you very much for watching this video. I hope you would have enjoy this lecture. और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट कर देना। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना ताकि अच्छा कंटेंट आपको मिलता रहे। Thank you.